नमस्कार, मेरा नाम ज्ञानेश्वर है और आप देख रहे हैं LiveCities. देखिए, इस वक्त की बड़ी ब्रेकिंग खबर, अपराध की बड़ी खबर आ रही है Muzaffarpur से, जहां 24 Lakh रुपए लूट लिए गए हैं दिन दहाड़े। और यह वारदात, अपराध की बड़ी वारदात तब हुई है जब बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar भी Muzaffarpur में ही मौजूद हैं और बड़ी समीक्षा बैठक कर रहे हैं। साथ में bihar police के मुखिया gupteshwar pandey भी Muzaffarpur में हैं और यह वारदात हो गई है। इसके बाद Muzaffarpur में खलबली मची है। अभी अभी जो प्रारंभिक सूचनाएं हमें मिल रही हैं वह खबर ये है कि Muzaffarpur के सदर थाना क्षेत्र में कच्ची पक्की सड़क चौक है, वहीं यह वारदात हुई है। खबर के अनुसार प्रारंभिक खबर है, एक्सिस बैंक के एटीएम में कैश लोड करने के लिए एजेंसी के लोग पहुंचे थे, गाड़ी से पहुंचे थे, साथ में बंदूक वाले दो सुरक्षाकर्मी भी थे। तभी बाइक सवार अपराधी वहां पहुंचते हैं और वे भय दिखाकर, जैसे भी कुछ लोग कहते हैं हवाई फायरिंग भी हुई है, लेकिन अभी इस बात की पुष्टि नहीं हुई है, ब्रेकिंग खबर चल रही है। तो 24 Lakh रुपए Cash Van से लूट लिए जाते हैं और अपराधी आराम से फरार हो जाते हैं। कहा यह भी जा रहा है कि दो बंदूक की लूट हुई है जो सुरक्षाकर्मियों के पास थे, जो Cash Van में एजेंसी में जो सवार लोग थे उनके पास थे, लेकिन अभी बंदूक लूट की खबर की पुष्टि नहीं हुई है। और इसके बाद Muzaffarpur में हड़कंप सा मच गया है, क्योंकि मुख्यमंत्री Nitish Kumar Muzaffarpur पहुंचे हुए हैं, वे कलेक्ट्रेट में बैठक कर रहे हैं। तमाम आला अधिकारी, सिर्फ Muzaffarpur के ही नहीं, सूबे के आला अधिकारी भी वहां मौजूद हैं, Dgp gupteshwar pandey भी मौजूद हैं। तो बिहार में जिस तरीके से अपराध बढ़ रहा है वह चिंता की बात है। और इस बीच Muzaffarpur में Cash Van से दिन दहाड़े 24 Lakh रुपए की लूट, जबकि मुख्यमंत्री की सुरक्षा को लेकर शहर में तमाम सुरक्षा के इंतजाम किए गए थे और कहा जा रहा था कि सब चाक चौबंद है, लेकिन अपराधी बाज नहीं आ रहे हैं। अपराधी ने जिस तरीके से, जिस दुस्साहस के साथ अब वारदात को अंजाम दिया है, आप सोच सकते हैं कि बिहार में अपराधी कितने बेखौफ हो गए हैं कि इतनी सुरक्षा होती है, शहर में मुख्यमंत्री Nitish Kumar मौजूद होते हैं और अपराधी आसानी से Cash Van से 24 Lakh रुपए लूट कर भाग जाते हैं। और यह वारदात तब होती है जब एक्सिस बैंक के एटीएम में कैश लोड करने के लिए एजेंसी के लोग पहुंचते हैं। तो ये बड़ी खबर। देखिए अब इसके बाद क्या होता है, बिहार में अपराधी कितने पकड़े जाते हैं, किस तरीके की जब्ती होती है। पिछले दिनों आपने देखा था कि हाजीपुर में कितना किलो सोना लूटा गया। अभी जो बरामदगी हुई है वो आंशिक बरामदगी है, गिरोह का भंडाफोड़ भले हो चुका है, लेकिन उनके गिरोह, जो गिरोह में शामिल अपराधी हैं वे यहाँ वहाँ भागे हैं, कुछ गिरफ्तारियां बाहर से भी हुई है, लेकिन अभी पूर्ण जब्ती नहीं हुई है। तो इस वक्त बड़ी खबर आ गई Muzaffarpur से कि वहाँ 24 Lakh रुपए से की लूट हो गई है। आप बने रहिए LiveCities के साथ। यदि अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिएगा। यदि आप इस वीडियो को Facebook पेज के माध्यम से देख रहे हैं तो इस Facebook पेज को भी लाइक कर दीजिएगा। धन्यवाद।